असलाम अलेकों वेलकम टो मैं चैनल आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत सिंपल रेसिपी बताने जा रही हूं यह सट्डियों के लिए बहुत ही जादा मुफीद है और बहुत ही बेशिमार इसके बेनिफिट्स हैं वह मैं आपको बता देती हूं कैसे आज में जो कावा बनाओंगे उसके लिए मुझे वान मॉग ओफ वाटर निके पानी चाहिए एक मॉग थोड़ा सा अद्रक छिलावा थोड़ी इसी पत्ती एक चुटकी चाय की पत्ती कोई भी यूज कर सकते हैं जो आपको मुनासिब लेगें हाफ टी स्पून शुगर अग अगर आपको कम पसंद है तो आप इसमें कम यूज कर सकते हैं दार चीनी के दो पीसिस लोंग दो पीसिस और एक बढ़ी लैची और थोड़ा सा नमक इस भी मैं लेमनेट कर रही हूं टेस्ट के लिए सबसे पहले मैं सोस पहन लोगी उसके अंदर मैं यह पानी आट करोंग मैं लास्ट में यूज करना है और यह सारी चीजें मैं इसके अंदर आट करने के बाद अब मैं इसे बॉलने के लिए रख दूँगी इसके अंदर मैं छोटी अलाइची भी आट कर रही हूं यह ऑप्शनल है खुश्बू के लिए यूज की जाती है अगर आपको सही लगे दो आप यूज कर लें तो मेडियुम फ्लेम पे मैने इसे पठने के लिए रख लाइं हैं अम्यंसे कवर कर दो ह dudूगी जब तक यह बॉल रहा है प्वांच मिन्ट के लिए इसे कोबर कर रख दिया था इसका पानी अपतना शुरू गया है और चाय की पत्ति का तक्रीबर रंग भी निकला है इसे लन रखा दार मैंने पांच मिन्ट कवर कर कर के चलने के मज़र से इसे चान लोगी मगमे, मगमे कावे को चान लेने के आप बाद अब में इसके इंदर लेमन एड करोंगी, लेमन जिस टेस्ट के लिए यूज होता है, कावे की रेसिपी बनके त्यार है, यह बहुत ही सिंपल रेसिपी है, आज मैंने आपको बताई है, गले के लिए नजला जुखाम हो आपको, सरदर दो रहा हो, जिसंदर दो रहा हो, इसके बहुत से मेनिफिट हैं, आप इसे यूज कर सकते हैं, छोटे बचों को भी आप यह नजले जुखाम के लिए, उसके इलावा इसकी सबसे इंपोर्टेंट जो बेनिफिट आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, वह यह है कि इसके अंदर अगर आप शुगर की जगा हनी एड़ करें, तो यह टिप वेट लूस के लिए भी यूज की जा सकती है, सुगो नहार इसे बना के इसमें हनी एड़ करके शुगर एड़ नहीं करनी है, अगर आप लगा था पीएंगे, तो आपका वेट लूस होना शुरू हो जाएगा, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, तो इसको लाइक करें, इसको शियर करें, और मुझे कमेंट करके बताएं, आप आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले, अलाफेज